आज मैंने एक नई रेसिपी बनाई है, एक डिफरेंट स्टाइल में, तो आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। आज मैंने बनाई है Fruit Jelly Cake और बहुत आसान है वैसे तो ये। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम एक बाउल में हम तीन ग्लास जितना पानी को उबाल लेंगे। आप जितने क्वांटिटी में बनाना चाहते हो उस वो क्वांटिटी के हिसाब से आप अपने बाउल में पानी को उबाल लें। और उसके बाद इसमें हम शुगर को डालेंगे, चीनी को। आधे कटोरी चीनी को डाली है मैंने और इसको हम हल्के से ऐसे मिक्स कर देंगे। थोड़ी सी पिघल जाएगी। उसके बाद इसमें हम अगर अगर का पाउडर को मिलाएंगे। अगर अगर का पाउडर आपको बाहर बाज़ार में रेडीमेड मिल जाता है, आप देख सकते हो। मैंने इसमें दो चम्मच जितने अगर अगर पाउडर के मिलाए हैं, बड़े चम्मच ही लिए हैं। और इसको हम उबाल लेंगे अच्छे से धीमी आंच पर। चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही उबालेंगे इसको हम। पहला तो स्टर कर लेंगे, ऐसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद इसको हम चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे ही उबाल लेंगे। और आप देख सकते हो चार से पाँच मिनट बाद आप उबाल आ गया है। आप देख सकते हो, आपको जैसे मिक्स करेंगे आपको थिकनेस पता चल जाएगी, तो आप समझ जाना बिल्कुल रेडी है। तो उसके बाद इसमें हम एक प्लास्टिक के या नॉन स्टिक कोई भी बाउल को लेंगे। उसमें पहले तो हमारा जो बना के रखा था अगर अगर का मिक्सचर वो डाल देंगे। और उसके बाद इसमें हम सारे फ्रूट को डालेंगे। आप चाहे तो कीवी, द्राक्ष, स्ट्रॉबेरी कुछ भी ले सकते हैं। पहले मैंने कीवी को रखी है। अच्छे से इस पर हम राउंड शेप में कीवी को रख देंगे। आप चाहे तो स्क्वायर का भी ले सकते हो। मैंने राउंड बाउल लिया है तो राउंड करके रख दूँगी कीवी को। कीवी के बाद इसमें हम बीच में स्ट्रॉबेरी को रख देंगे। अपने हिसाब से पहले कोई भी फ्रूट रख सकते हो। मैंने पहले कीवी को रखी है और उसके बाद इसमें स्ट्रॉबेरी को रखी है। आप अपने हिसाब से सारे फ्रूट ले सकते हो। मैंने जितने घर में अवेलेबल थे उतने सारे फ्रूट ले लिए हैं। और उसके बाद इसमें हम बनाने को रख देंगे बीच में। अब इस पे हम हमारा अगर अगर का मिक्सचर को डालेंगे थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे पहले तो। और उसके बाद हमारे सारे फ्रूट डाल देंगे, जैसे हमारे पाइनएप्पल है, द्राक्ष है, स्ट्रॉबेरी है, सारे फ्रूट हम अच्छे से डाल देंगे इस पर। आप चाहे तो एप्पल भी ले सकते हो, ड्रैगन फ्रूट भी ले सकते हो, आप जो चाहे फ्रूट डाल सकते हो इसमें। जितने ज़्यादा फ्रूट होंगे हमारा fruit cake बहुत अच्छा बनेगा और बहुत टेस्टी भी बनेगा।
इसमें हम बनाने को भी डाल देंगे कट करके और उसके बाद जो हमारा बचा हुआ अगर अगर का मिक्सचर है वो भी डाल दूँगी और इसको हम अच्छे से डाल देंगे, बिल्कुल डीप हो जाना चाहिए। और इसको हम 20 से 25 मिनट तक ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा होने देंगे। आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हो, लेकिन बाहर ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा और बिल्कुल बिल्कुल हार्ड हो जाएगा जो हमारी अगर अगर है। बस एक टैप कर लेंगे, बस इतना ही। आप देख सकते हो 20-25 मिनट बाद बिल्कुल हार्ड हो गया है। अब हम जेली बना लेंगे। जेली आप कोई भी ले सकते हो। जेली को अच्छे से उबाल लेंगे। जैसे आपको जेली के पैकेट में लिखा है वैसी तरह उबाल लेना है। उसी तरह हम जेली को बना लेंगे। आप चाहे तो कोई भी जेली का यूज़ कर सकते हो। मैंने रास्पबेरी जेली का यूज़ किया है। और उसके बाद जो हमने बना कर रखा था इस पर हम जेली को डाल देंगे। और हमारी जेली को हम दो से तीन घंटे तक सेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो सेट हो जाएगी। दो से तीन घंटे बाद देख सकते हो बिल्कुल सेट हो गई हमारी जेली। तो बस हल्के हाथ से साइड को छुड़ा लेंगे हम। आप नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम एक प्लेट पे ऐसे उल्टा कर देंगे और इसको ऐसे टैप करेंगे तो आसानी से बाहर आ जाएगी। आप देख सकते हो कितना अच्छा दिख रहा है। तो बिल्कुल रेडी है हमारा fruit jelly cake. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिससे आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए।